ये नंदेर साहब गुरु द्वारा है, जो कि हमारे सिक्ध धरम के दसमे गुरु जोनका नाम तक गुरु गोवन सिंग जी उनोंने इसमे इसमे उत्ति सांस देती, ये नापरुन का प्रिये प्रुड़ा सा, उसके साथ उन्ने नंदेर सांस देती, और उसके लिए गुरु द जिसमें बहाई चारा और सद्भावना का संदेश दिया गया था जिसमें सभी लोगों को चाहे वो हिंदू हो चाहे मुसलमान हो चाहे वो कोई भी हो गुरू नानक जी जो अरज को सुरू किया गया जिसमें महलाओं को महलाओं को भी प्रविश के अनमती थी और जो इस्था नहीं था उनको भी अनमती दी गई थी और इस विज़े से सिक धर्म जो है अपने बास्तिविक बिचारों से खाफी हैंहस हुआ और आज भारत का इक प्रविश कर्म बनके सामने अबर के सामने आया है दस्मे गुरू गुरू गुबिन सिंग्जी यहां पर धर्म परचार के लिए एक उसमे यहां पर रुके थे और उनका प्रिया गोड़ा जिसका नाम ता दिलबाग वो उसके साथ यहां पर आये थे सरहिंद के नबाब बाजीरस भाय ने चलिके साथ गुरू गुबिन सिंगी के हิ्द्या कर देती उसके बाद उन्होंने इक बहुत अच्छा क्रम ही किया कि उन्होंने दसले गुरु के बाद नए गुरु की परंपरा को समाप्ट कर दिया और पवत्व गरंथ को ही गुरु मान दिया जिससे धरम काफी मजबूती के साथ उपरा क्योंकि गुरु गरंथ साहब आधनिक विचारों के साथ अरजुन दियूजी ने उसको संकलित किया और साथ ही उसमें कई ऐसी नेमीन चीज़ें थी जो स्वमाजक विकास के रिए जदूरी थी इसलिए ये जो जगह है ये गुरु जो शिक्त रहम उसके लिए बहुता है ये जगह जो है वो नांदेड महारास्ट में है और गोदावरी नदी के टट पर है जो गोदावरी नदी इसके पगल से ही बहती है और जो किनासिक दे से निकलती है ये गुरु द्वारा जो है अपने विभौता के लिए जाने लाता है और एक रुखति तो है या मैं आपको क है नहीं बता चुकों को बहुत बड़ा दित्विस्तान है